ठीक है। और रेट्स की बात करें तो रेट्स ज़्यादा तो नहीं है?
रेट भी चीप है, वहाँ पे तो भीड़ भाड़ रहती है ज़्यादा, यहाँ पे आराम से अभी इजीली हो जा रहा है।
अच्छा, और ऐसा तो नहीं कि रेट कम है तो taste में कॉम्प्रोमाइज़ होता हो?
ना रेट भी सही है, ठीक है, रेट मतलब इतना महंगा।
क्या बात है सर,
paratha और चाय का अलग ही मज़ा है।
ठीक है।
Are some better days, 'cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
तो हाय दोस्तों, आज आपके लिए लेकर आए हैं pahalwaan dhaba. Ghaziabad वाले जितने भी लोग हैं वो सब जानते होंगे pahalwaan dhaba एक बहुत ही फेमस नाम है। इनके अलग अलग ढाबे हैं, हरियाणा हाईवे पर भी है, चंडीगढ़ हाईवे पर भी है। और आज हम जिस आउटलेट पर आए हैं pahalwaan ढाबे के, ये है राजनगर गाज़ियाबाद साहिबाबाद में। और ये देखिए सामने से राजनगर ऑफिसर सिटी की तरफ से ये रोड आ रही है और इसके बिल्कुल ठीक सामने टक्कर पर है pahalwaan dhaba. जी बिल्कुल। और इनका एक जो ब्रांच है वो लोनी रोड पर भी है। तो ये है वो pahalwaan dhaba जिसकी हम बात कर रहे हैं। आइए अंदर चलते हैं, आपको दिखाते हैं अंदर से ये dhaba और क्या खाना सर्व कर रहे हैं और क्या वो taste है, कैसा बैठने का हिसाब है, आपको सब कुछ दिखाते हैं। आपको एंट्री से पूरा किस तरह का सीटिंग अरेंजमेंट चाहे तो आप बाहर बैठ सकते हैं, अंदर भी बैठ सकते हैं। सबसे बड़ी बात 24/7 खुला रहता है, कभी भी आ सकते हैं, कोई ऐसी बात नहीं है। खाना आपको घर जैसा ही मिलेगा, बिल्कुल वही authentic taste, बहुत मज़ेदार। तो मैं आपको दिखाता हूँ पूरा अंदर का सिटिंग, अंदर की सिटिंग देखिए, अच्छे खासे बैठने का यहाँ पे पूरा आपको ढाबे वाला स्वाद मिलेगा जो एक हाईवे पर मिलता है, वही स्वाद आपको आपके घर के पास राजनगर एक्सटेंशन गाज़ियाबाद में मिलने वाला है। और बहुत अच्छे से सफाई रखते हैं। अभी दिन का टाइम है तो स्टाफ थोड़ा सा कम है यहाँ पे। तो ये जो चीज़ अभी है, हमको अभी जो यहाँ पे मौका मिल रहा है पूरा शूट करने का, ये दिन हमको रात को नहीं मिल पाएगा क्योंकि रात को यहाँ बहुत भीड़ होती है। लोकल के और अलग से भी जो लोग हरिद्वार हाईवे से जाते हैं वो यहाँ से क्रॉस करते हुए खाना खा के जाते हैं। कोई इस मौके को मिस नहीं करना चाहता, इस taste को अब मिस नहीं करना चाहता। यहाँ देखिए तंदूर ये बना रहे हैं, गरम गरम नान आपके लिए निकल रहे हैं यहाँ से, और ज़बरदस्त सब्ज़ी की तैयारी हो रही है। शाम की जो शाम को भीड़ होती है ना, तो देखने वाला माहौल होता है अपने आप में। तो मैं ये कहूँगा आप आएँ, इंजॉय कीजिए खाने को। अभी आपको खाना भी दिखाते हैं कैसा है, ठीक है। तो दिखाते हैं आपको ये paratha, तंदूरी paratha, pahalwaan ढाबे की पहचान, जिससे ये नाम मशहूर हुआ है, वो चटनी और वो प्याज जो साथ में, और ये हमारा paratha. स्टफिंग देख सकते हैं, थिकनेस देखेंगे पराठे की ना, तंदूर में सिक कर आया। तंदूर के पराठे का जो स्वाद है, चाय बनी हुई तंदूर की, अलग ही मज़ा होता है, मक्खन साथ में, ठीक है, बहुत ही अच्छे से है। कोई भी हमारी वीडियो की सबसे बड़ी बात यह है कि हम कुछ भी चीज़ फैब्रिकेट नहीं करते हैं, जो है एज it is आपके सामने लाते हैं। मैं और मेरे दोस्त हम दोनों खाने आए हैं, अचार साथ में, ठीक है, और आपकी प्याज, चटनी और मक्खन के साथ paratha. तो अब इस पराठे को एंजॉय करते हैं और आपको भी taste बताते हैं, ठीक है, thank you. तो बात करते हैं एक भाई से जो यहाँ पे खाना खा के अभी बाहर आए हैं, इनसे पूछते हैं कैसा taste है, क्या है वो बात जो आपको यहाँ लेकर आती है। जी सर बताएं, पहले अपना नाम बताइए आप हमें।
भाई मेरा नाम है HP Singh और मैं यहाँ पे पहले वहाँ जाता था हापुड़ चुंगी पे खाने, अब मेरा यहाँ पे pahalwaan का खुल गया है, वही ब्रांच है सेम ही।
अच्छा, तो पहले आप हापुड़ चुंगी खाने जाते थे?
और मैं हापुड़ चुंगी थे हम रात में रात जाते थे, अब यहाँ पास के पास में दिन में मिल जाता हमें।
अच्छा जी जी, तो उस स्वाद में और इस स्वाद में क्या डिफरेंस आया?
सेम सेम बढ़िया है। और हाँ, सारी चीज़ यहाँ पे अच्छी है।
बढ़िया स्वाद है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, है ना
हाँ, ये सारी चीज़ अच्छी है और हम लोग आते रहते हैं यहाँ पे लगातार ही Daily daily.
जी। Family के साथ भी आते हैं आप यहाँ पे?
फैमिली, हाँ फैमिली आती रहती है हमारी।
ठीक है। और रेट्स की बात करें तो रेट्स ज़्यादा तो नहीं है?
रेट भी चीप है, वहाँ पे तो भीड़ भाड़ रहती है ज़्यादा, यहाँ पे आराम से अभी इजीली हो जा रहा है।
अच्छा, और ऐसा तो नहीं कि रेट कम है तो taste में कॉम्प्रोमाइज़ होता हो?
ना, रेट भी सही है, ठीक है, रेट भी इतना महंगा नहीं है, महंगा नहीं।
क्या बात है सर, बहुत बढ़िया। ये जो आपने अपना टाइम दिया, हमें रिव्यू दिया ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे व्यूअर्स के लिए।
नहीं नहीं, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है।
Thank you so much. Thank जी।
बाकी यहाँ पे फेमस है ये, ठीक है, अच्छी बात है।
Pahalwaan dhaba नाम अपने आप में फेमस है, चंडीगढ़ हाईवे और जगह जगह आपने देखे हैं, तो यही उनकी एक ब्रांच है।
नाम है, हाँ। बहुत दूर दूर से आते हैं यहाँ पे लोग, आते भी है, शाम को भीड़ रहती है।
आप कहाँ से आए हैं?
मैं ही राजनाथ एक्सटेंशन में हुआ थे, लोकल में हूँ, लेकिन लोकल वाले आते नहीं है, लेकिन हम आ रहे हैं यहाँ पे।
राजनगर एक्सटेंशन ही रहते हैं। अरे वाह, क्या बात है। अगर घर का खाना छोड़ के आ रहे हो तो मतलब बड़ी बात है।
हाँ, ये बात सही बात है।
Thank you sir, thank you so much. Okay, देख सकते हैं आप, ये इनका मेन्यू है 24/7, बिल्कुल साफ साफ लिखा हुआ 24/7 होम डिलीवरी भी है। लेकिन होम डिलीवरी की है ना, आसपास का जो रेडियस है, यानी कि 1 किलोमीटर का रेडियस और मिनिमम ऑर्डर आपका 250 का होना चाहिए, उनके लिए है। और ऐसा नहीं है कोई फिक्स्ड है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे कर लेते हैं। जो हमारे रेगुलर ग्राहक हैं, जो pahalwaan dhaaba के taste को पहचानते हैं, खाना चाहते हैं, उनके लिए पहुंचा देते हैं, अपने यहाँ से डिलीवरी करवा देते हैं। और ये देखिए, मतलब कोई ही डिश होगी शायद जो इसमें नहीं है। स्नैक्स से लेकर खाने की हर डिश, रोटी के ही कई प्रकार हैं, हम देखेंगे ना, अलग अलग तरह की रोटी, पराठे के अलग अलग टाइप्स हैं। जो लोग सिर्फ paratha खाने आते हैं वो देख सकते हैं, नान रोटी ही यहाँ पे 6 से 7 तरह की हैं, चावल, जीरा राइस, पनीर, हर तरह का एक से एक डिशेस आपको खाने को मिलेंगी। आपको यहाँ पे ये नहीं लगेगा यार ये चीज़ मेरे को इसमें और मिल जाती तो मज़ा आता। हर चीज़ बिल्कुल बहुत ध्यान से मेन्यू बनाया गया है, तो आप देख सकते हैं। चाहें तो आप इसको पॉज करके मेन्यू को पढ़ सकते हैं। रेट्स भी बहुत रीजनेबल है, ठीक है। जिस लोकेशन पर ये है और जिस तरीके के ये एम्बियंस आपको सर्व कर रहे हैं, एक ढाबे वाली पूरी फील। और सबसे बड़ी बात जो एक फैमिली के लिए ज़रूरी है, सेफ्टी, वो बहुत इंपॉर्टेंट है और वो यहाँ पर है। और ये आ गया हमारा paratha, तंदूरी paratha मक्खन के साथ, देख सकते हैं। स्टफिंग आप देखिए, वाह क्या स्टफिंग है यार, कहीं कमी मुझे लग नहीं रही। मैं कहूँ कि यार स्टफिंग कम भरी हुई है ना, तो आप देखेंगे ना आलू वगैरह बहुत अच्छे से भरा है। भाई जो यहाँ paratha एंजॉय कर रहे हैं इनसे पूछते हैं कि कैसा स्वाद है। आप ये paratha खाना है?
मैं ही लोकल का ही हूँ, यहाँ से 7-8 किलो, हाँ 4-5 किलोमीटर दूर है मेरा घर।
अच्छा, लोकल राजनगर में रहते हैं आप? अच्छा जी, तो मैं देख रहा हूँ इस पराठे में दो दो मक्खन की टिक्की दी गई है और बड़ा आराम से इसको रगड़ रगड़ के पराठे का लगा रहे हैं मक्खन। तो ये मक्खन जो आप इसको लगा रहे हैं, ये कैसा स्वाद है इसका? आपने खाया अभी इसको?
स्वाद बढ़िया है जी, मैं तो आता रहता हूँ यहाँ पे जी।
आते रहते हैं आप, रेगुलर है? अच्छा जी, क्या वो चीज़ अलग है जो आपको और कहीं paratha वालों में नहीं मिलती और यहाँ मिलती है?
अलग है कि अच्छा है, तंदूरी paratha है और मतलब प्रॉपर सेक के देते हैं।
अच्छा, सेक के देते हैं, ठीक है।
हाँ, कहीं से कच्चा पक्का नहीं मिलेगा आपको।
और नहीं, मैं वही चीज़ कह रहा हूँ, पराठे वाले तो और भी होंगे ना राजनगर में।
और जो उसकी अंदर की आलू की वो पिट्ठी है बहुत अच्छी है।
अच्छा हाँ, ये बहुत अपनी अच्छी बात कही, आलू की पिट्ठी जो भरी हुई है, एक बार खोल के दिखाएंगे थोड़ा सा paratha, साइड से तोड़ के दिखाएं हमारे कस्टमर्स को।
ये देखिए, भरा हुआ है हर तरफ से, कहीं खाली नहीं मिलेगा आपको।
ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बहुत ही बढ़िया है। ये साथ में आ गई है चाय, अरे वाह, चाय और paratha, वो भी तंदूर का, इससे बढ़िया कोई बात नहीं हो सकती, और वो भी इस ठंड में।
ये सलाद भी है, प्याज।
आप अग्री करते हैं इस बात से?
जी बिल्कुल।
ठंड में paratha और चाय, वो भी तंदूर का।
बिल्कुल जी, जैसे कि सर्दी पड़ रही है तो गरम paratha और चाय का अलग ही मज़ा है।
ठीक है जी सर, ठीक है। तो सर को हम चाय और इनका paratha इस सर्दी में एंजॉय करने देते हैं, नहीं तो ठंडा हो जाएगा। और आप लोग भी इस खाने को एंजॉय करें, pahalwaan dhaaba पर आएँ और एंजॉय करें खाने को। Thank you.